Sanskrit Pathshala में सर्वेषां स्वागतम। संस्कृत सीखने के इस क्रम में हम सह बालकः, सह नायकः ऐसे छोटे-छोटे वाक्य बना रहे थे। हमने यह भी सीखा था कि सह का प्रयोग केवल पुल्लिंग के साथ व दूर स्थित व्यक्ति या वस्तु के साथ ही होता है। तो यह आपकी जिज्ञासा अवश्य बनी होगी कि पास वाले व्यक्ति या वस्तु के लिए संस्कृत के किस पद का हमें प्रयोग करना है और कैसे वाक्य बनाना है। अगर वाक्य है यह लड़का है, तो वहां यह इस पद के लिए एषः शब्द का प्रयोग हमें करना है और वहां वाक्य बनेगा एषः बालकः, यह बालक है। सह बालकः, एषः बालकः। यदि वह बालक दूर है तो सह बालकः, और यदि समीप है, पास है, तो एषः बालकः, ऐसा हमें प्रयोग करना है। आइए इस एषः पद से और भी कई सारे उदाहरण देखते हैं। शब्द है गायकः। गायकः अर्थात सिंगर, ये आप सभी जानते हैं। इस गायकः शब्द के साथ एषः शब्द को जोड़कर संस्कृत वाक्य बनाते हैं। वाक्य बना है एषः गायकः, यह गायक है। नर्तकः, डांसर, एषः नर्तकः। शिक्षकः, एषः शिक्षकः। शिष्यः, एषः शिष्यः। आरक्षकः, एषः आरक्षकः। चोरः, एषः चोरः। सेवकः, एषः सेवकः। सेवक अर्थात सर्वेंट, जो हमारी सेवा करते हैं। देशभक्तः, एषः देशभक्तः। आपणः, एषः आपणः, यह दुकान है। आपणः का अर्थ है दुकान, शॉप। हम अपने मित्रों और परिवारजनों के नाम के साथ भी इस एषः का प्रयोग करके छोटा वाक्य बना सकते हैं। जैसे अगर मेरे साथ मान लीजिए कि यहाँ पर पंकज खड़े हैं, तो मैं यह वाक्य बना सकता हूँ एषः पंकजः, यह पंकज है। इसी क्रम में एषः प्रकाशः, एषः अंकितः, एषः नारायणदत्तः, एषः संजयः, एषः नीतीशः। अब यहाँ ध्यान यह देना है कि एषः शब्द का प्रयोग हमेशा पुल्लिंग के साथ तो करना है, लेकिन साथ ही साथ वह व्यक्ति या वस्तु हमारे समीप ही होना चाहिए या होनी चाहिए। तो दोस्तों, कुल मिलाकर अब तक हमने सह और एषः इन दो पदों का प्रयोग करना सीखा है।
आप ये मान लीजिए कि आपके पास आपके दो मित्र हैं, उदाहरण के लिए पंकज और संजय। एक मित्र आपके पास खड़े हैं और दूसरे दूर खड़े हैं। आपके पास संजय खड़े हैं और दूर पंकज खड़े हैं, तो हम यहां दो वाक्य बना सकते हैं। उदाहरण के लिए सह पंकजः एषः संजयः, यह संजय है, एषः संजयः, सह पंकजः वह पंकज है। और भी कोई दो नाम आप ले लीजिए। एषः नीतीशः सह नारायण दत्तः, एषः नीतीशः सह नारायण दत्तः। एक और उदाहरण से इसको समझिए। शिक्षकः और छात्रः, शिक्षक अर्थात टीचर, छात्रः छात्र जिसे हम स्टूडेंट कहते हैं। वह शिक्षक है, यह छात्र है। सह शिक्षकः एषः छात्रः, एषः छात्रः सह शिक्षकः। दूर और पास इन्हीं के अनुसार सह और एषः शब्द का प्रयोग पुल्लिंग के साथ होना है, यह हमें ध्यान रखना है। मित्रों, एषः इस पद का उच्चारण करते समय आपको बहुत ध्यान रखना है। यहां पर श, ये जो मूर्धन्य इसका उच्चारण है, मूर्धन्य में हमारी जिह्वा ऐसी रोटेट होती है जिसको रेट्रोफ्लेक्स कहते हैं। एषः, एषः। मित्रों, आपको याद ही होगा कि इस संस्कृत दिवस जो कि रक्षाबंधन के दिन मनाया जाता है, हमारे प्रधानमंत्री जी ने भी सभी को संस्कृत सीखने के लिए एक्स पर प्रेरित किया था। तो संस्कृत सीखने के इस क्रम में आप हमारे साथ और माननीय प्रधानमंत्री जी के साथ अपनी छोटी-छोटी वीडियो बनाकर एक्स पर साझा कर सकते हैं। आज के अंक में इतना ही। अग्रिम अंक में पुनः मिलामः। नमो नमः।